Hello everyone, academic mathematics पे आप सभी लोगों का स्वागत है। लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो ICSE बोर्ड Class 9th का चैप्टर 9 करंट इलेक्ट्रिसिटी है उसका हम लोगों ने एक्सरसाइज 9A कंप्लीट सॉल्व कर लिया है। आज हम लोग एक्सरसाइज 9B सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो जिन लोगों ने लास्ट क्लास या फिर उसके पहले के जो भी चैप्टर्स हमने पढ़ाए हैं वो नहीं देखे हैं तो सभी चैप्टर्स का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं, या फिर बगल में आई बटन पे भी चैप्टर्स का लिंक मिलेगा, आप लोग वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी चलते हैं हम लोग एक्सरसाइज 9 बी सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक चीज़ और यार कि जितने लोग चैनल पे विजिट करते हैं, वीडियोस को रेगुलर देखते हैं, लेकिन उनमें से लगभग 70% लोग चैनल को SUBSCRIBE नहीं करते हैं। तो यार चैनल को SUBSCRIBE कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो, जिससे वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहें। तो अभी चलते हैं हम लोग एक्सरसाइज 9 बी सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो एक्सरसाइज 9 बी का हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा in transferring 1.5 coulomb charge through a wire, एक वायर है जिसमें 1.5 कूलाम का चार्ज, अ, फ्लो किया जा रहा है या फिर, अ, ट्रांसफ़र किया जा रहा, तो उस टाइम पे कह रहा है कि 9 joule of work is needed. यहाँ पे जो वर्क की ज़रूरत है, वर्क की नीड है, वो 9 जूल का होना चाहिए। ठीक है, कह रहा find potential difference across the wire, हमें पोटेंशियल डिफरेंस बताना है कि कितना होगा। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें जो भी चीज़ें गिवन है, क्यू हमारे पास 1.5 कूलाम का, और अगर हम लोग वर्क की बात करें, वर्क मतलब कि W is equal to है 9 जूल का। ठीक है, और हमें पोटेंशियल डिफरेंस दैट मीन्स कि V फाइंड करना है। ठीक है, तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है कि potential difference V is equal to work done by charge. ठीक है, हम इसी फॉर्मूले के थ्रू फाइंड करेंगे। तो potential difference V is equal to work done हमारे पास है 9, और अगर हम लोग चार्ज की बात करें तो 1.5 है। यहाँ से डेसिमल हटाएंगे, ऊपर 0 बढ़ जाएगा, ये हो जाएगा V is equal to ninety by fifteen. ठीक है, 15 से डिवाइड कर लेंगे तो ये 6 टाइम्स डिवाइड हो जाएगा। Potential difference is equal to आ जाएगा 6 वोल्ट का। ठीक है, यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। यहाँ पे चाहो तो पोटेंशियल डिफरेंस लिख सकते हो, पोटेंशियल difference. Clear? तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा a cell of potential difference 12 volt is connected to a bulb. एक 12 वोल्ट का सेल है, उसको एक बल्ब से कनेक्ट किया गया। The resistance of filament of bulb when it glows it's 24 ohm, और वहाँ पे उस बल्ब में जो रेजिस्टेंस अप्लाई हो रहा है वो 24 ओम का अप्लाई हो रहा। ठीक है, कह रहा find the current drawn from the cell. अब हमें ये बताना कि उस सेल से कितना जो करंट है वो बल्ब ड्रॉ कर रहा है, ले रहा है। ठीक है, तो अगर हम लोग नोट कर ले पोटेंशियल डिफरेंस V हमारे पास है 12 वोल्ट का, और अगर हम लोग R की बात करें तो R हमारे पास है 24 ओम। हमें I find करना है। ठीक है, अब एक चीज़ ये बताओ कि हमारे पास ओम्स लॉ है, according to, according to Ohm's law, Ohm's law क्या कहता है कि V is equal to I R. Clear? अब हमें I find करना, तो I is equal to क्या हो जाएगा, V into, uh, sorry, V by R। ठीक है, इधर R multiply तो इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। I हम फाइंड करेंगे, V हमारे पास कितना है 12 और R की बात करें तो 24, इससे डिवाइड करेंगे तो ये 0.5 टाइम्स डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, कैसे डिवाइड होगा कि भाई अगर 12 वन जा 12 और 12 टू जा 24, वन बाई टू आ गया। वन बाई टू का मतलब क्या होता है 0.5 एम्पियर। ठीक है, मतलब कि जो बल्ब है वो सेल से 0.5 एम्पियर का करंट, अ, ड्रॉ करेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हो गया। चलते अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा कि अब बल्ब ड्रॉज करंट 1.5 एम्पियर, मतलब कि आई हमारे पास आ गया 1.5 एम्पियर का एट 6.0 वोल्ट। अगर हम लोग बात करें पोटेंशियल डिफरेंस का तो 6.0 वोल्ट है। अब कह रहा find resistance of filament of bulb while glowing, मतलब कि हमको आर फाइंड करना। तो नॉर्मली ओम्स लॉ के थ्रू देखें अगर, तो यहाँ पे अगर लिख लें अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ क्या कहता है, V is equal to I R. हमको क्या करना, आर फाइंड करना, तो R is equal to हो जाएगा V by I. Clear? R is equal to V यहाँ पे पुट करेंगे तो है हमारे पास 6.0 डिवाइडेड बाई 1.5। क्लियर? वन प्लेस पे डेसिमल दोनों जगह हम डेसिमल हटा सकते हैं, तो R is equal to आ जाएगा 15 और फोर जा 60, दैट मीन्स कि 4 ओम आ जाएगा रेजिस्टेंस यहाँ पे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड में दैट मीन्स कि जो रेजिस्टेंस होगा फिलामेंट में वो कितना होगा, 4 ओम का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हो गया। चलते अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्थ सॉल्व करते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम लोग बात करें तो बुक में आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं, कह रहा a current 0.2 ampere flows in a wire of resistance 15 ohm. एक करंट है 0.2 एम्पियर का जो रेजिस्टेंस 15 ओम के साथ फ्लो कर रहा, ठीक है। हमें बताना पोटेंशियल डिफरेंस उस वायर में कितना होगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है, आई दिया हुआ है 0.2 एम्पियर और अगर हम लोग आर की बात करें तो 15 ओम का दिया गया। हमसे कह रहा है कि भाई वी फाइंड करो, ठीक है। अब देखो अगर हम लोग ओम्स लॉ की बात करें तो ओम्स लॉ क्या कहता है कि V is equal to I R, ठीक है। V हमको फाइंड करना, I हमारे पास 0.2 इंटू फिफ्टीन, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 3.0 वोल्ट। दैट मीन्स अगर हम लोग यहाँ पे बात करें potential difference V is equal to 3.0 volt, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ कंप्लीट हो गया, एक्सरसाइज जो हम लोगों का नाइन बी है वो भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग थोड़े से इसके एग्जाम्पल्स जो गिवन है इसमें बुक में वो भी देख लेते हैं। इजी इजी हैं और कुछ एक्स्ट्रा नहीं है इसमें। आओ थोड़े थोड़े देखते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें एग्जाम्पल में, ठीक है, सिंपली ऐसे बता देंगे, कोई, अ, बहुत टफ क्वेश्चंस नहीं है, क्लियर। अब अगर हम लोग थर्ड क्वेश्चन की बात करें, एग्जाम्पल थर्ड, एग्जाम्पल थर्ड में कह रहा है कि what amount of work is needed in moving two coulomb charge through a potential difference of eight volt का, ठीक है। हमें कह रहा है कि भाई कितना वर्क नीड होगा टू कूलाम के चार्ज के साथ में पोटेंशियल डिफरेंट, डिफरेंस एट वोल्ट रखने पे, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पे चार्ज दिया हुआ क्यू, क्यू हमारे पास है टू कूलाम का, ठीक है, और पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है एट वोल्ट। हमसे कह रहा डब्लू बताओ, ठीक है। तो इसके लिए एक फार्मूला हम लोगों ने देखा था कि भाई, अ, potential difference is equal to होता है डब्लू बाई क्यू, है ना। दैट मीन्स कि V is equal to होता है डब्लू बाई क्यू। हमें डब्लू फाइंड करना तो ये हो जाएगा V into Q, clear. W find करना, V हमारे पास है एट और, अ, जो Q है वो कितना है, टू है, तो W is equal to आ जाएगा सिक्सटीन जूल, ठीक है। कोई दिक्कत, इजी क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं।
क्वेश्चन नंबर जो हम लोगों का फोर्थ है, यहाँ पे अगर बात करें क्वेश्चन नंबर फोर्थ, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या कह रहा है कि असल असल is connected to a bulb which develops a potential difference of 12 volt. Question number fourth की बात करें तो वी दे रखा है 12 वोल्ट का है, ठीक है। आगे कह रहा है the current in circuit is measure to be 2 ampere, that means कि आई दे रखा है 2 एम्पियर का। आगे पूछ रहा find the resistance offered by the filament of the bulb to flow the current. यहाँ पे कितना रेजिस्टेंस अप्लाई होगा, कहने का मतलब आर फाइंड करना। किससे फाइंड करेंगे, V is equal to I R से, तो आर इज इक्वल टू हो जाएगा वी बाई आई यहाँ पे, क्लियर। आर फाइंड करना है, वी हमारे पास कितना है 12 और divided by I two, two से सिक्स टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, आर इज इक्वल टू आ जाएगा 6 ओम का, क्लियर। क्वेश्चन इजी था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देख लिया, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है calculate the potential difference. Potential difference that means V हमको कैलकुलेट करना है। दिया क्या क्या है, रेजिस्टेंस दिया 2 ओम और करंट 1.5 एम्पियर, मतलब आर है 2 ओम का और करंट आई है 51.5 एम्पियर, क्लियर। तो V is equal to I R के थ्रू चलते हैं, मतलब जो भी हमारा ओम्स लॉ है ये हो जाएगा 1.5 point five into two, V is equal to हो जाएगा 3.0 वोल्ट, क्लियर। क्वेश्चन नंबर जो ये फिफ्थ था ये भी हो गया, सिक्स देख लेते हैं यहीं पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, calculate the current. Current that means I हमको कैलकुलेट करना है। फिर आगे flowing through a wire of resistance 7.5 ohm, R यहाँ पे है 7.5 ओम का, क्लियर। एंड कह रहा है connected to a battery of potential difference 1.5 volt, V दे रखा है 1.5 वोल्ट का। अगर हम सिंपली अपने, अ, अ, ओम्स लॉ के थ्रू देखें तो V is equal to I R होता है, आई हमको फाइंड करना तो ये हो जाएगा V by are, ठीक है। अब V by are है, I find करना, रखो यहाँ पे वैल्यूज़ को। तो V अगर बात करें हम लोग तो 1.5 डिवाइडेड बाई आर हमारे पास 7.5, डेसिमल वन प्लेस पे दोनों जगह कैंसिल कर सकते हैं। ये हमारे पास कितना बचेगा 15 बाई 75, 15 से ये 3 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, सॉरी सॉरी 5 टाइम्स, ठीक है। 15 फाइव तो 75 होता है, I is equal to आ जाएगा 1 बाई फाइव, ठीक है। अब इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो 5 से 1 को डिवाइड करेंगे, डेसिमल लगा लेंगे, 10 हो जाएगा, 2 टाइम से कैंसिल हो जाएगा एम्पियर। तो यहाँ पे जो आई है वो कितना आ जाएगा 0.2 एम्पियर क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्लियर। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर जो सारे क्वेश्चन इसके नाइन बी के सॉल्व हो गए हैं, एक्सरसाइज भी हमने देख लिए हैं और जो इसके एग्जाम्पल्स भी थे वो हम भी हमने देख लिए हैं। तो इस तरीके से जो हम लोगों का चैप्टर नाइन है वो भी कंप्लीट हो गया, क्योंकि जो चैप्टर एक्सरसाइज नाइन सी है उसमें कोई न्यूमेरिकल्स है नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से चैप्टर नाइन हम लोगों का कंप्लीट हो गया। प्रीवियस जो एक्सरसाइज हमने देखा वो सॉल्व किया, उसको भी आप लोग देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। प्रीवियस एक्सरसाइज भी नाइन का, चैप्टर नाइन का, और जो प्रीवियस चैप्टर्स भी हमने पढ़ाए हैं वो भी, ठीक है। तो इस क्लास में यहीं तक रखते हैं। अगर आप लोगों को सॉल्यूशन अच्छा लग रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। बाकी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट क्लास में। Thank you.